नमस्कार, job study Guru ji YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसा कि आप सभी को पता है भाई, cet का एग्ज़ाम हो चुका है और अब इसके आगे का प्रोसेस क्या होगा, कौन-कौन से पदों पर भर्तियां आएंगी, कितने गुना कैंडिडेट बुलाए जाएंगे, जिन्होंने 40% और 50% नंबर लिए हैं उनका क्या होगा। तो जैसा कि आपको पता है कि अगर रिजर्व कैटेगरी से जो कैंडिडेट 40% नंबर लेता है तो वो जो अभी इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर लेता है। अनरिजर्व कैटेगरी की बात करें, अगर आप 50% नंबर लेते हैं तो आप एग्ज़ाम को पास कर लेते हैं। लेकिन क्या इतने नंबर लेने से आपका काम चल जाएगा? क्या आपको नौकरी मिल जाएगी? क्या आपको आगे मौका मिलेगा? तो देखिए, अभी आप फ़िलहाल बेरोज़गार हैं। 40% और 50% नंबर लेने के बाद में भी आप बेरोज़गार रहेंगे, ठीक है। आप जो अभी जॉब के लिए तैयारी करते रहेंगे, क्योंकि एचएससी ने जो रूल बनाया है, उन्होंने रूल बनाया है कि जो भी हम भर्ती निकालेंगे सी ग्रुप की, तो उसमें जितने भी आपकी पोस्ट होगी उसकी 4 गुना कैंडिडेट यानी कि टॉपर बच्चों को हम बुलाएंगे। तो यानी कि 40, 50, 55% नंबर लेने वाले पीछे रह जाएंगे, उनको मौका नहीं दिया जाएगा। मौका केवल टॉपर बच्चों को मिलेगा जिन्होंने अच्छे नंबर ले लिए हैं, यानी कि जिन्होंने 65, 70 नंबर जो लिए हैं उनको मौका मिलेगा आगे नौकरी के लिए। जैसे कि मान लेते हैं कि यानी कि 3000 आपकी पोस्ट आ चुकी है क्लर्क की, ठीक है, और 3000 पोस्ट का यहाँ पर ये क्या करेंगे, 4 गुना कैंडिडेट बुला लेंगे टॉपर, ठीक है। जो अभी आपका cet का एग्ज़ाम हुआ यानी कि 12,000 कैंडिडेट को बुला लिया जाएगा एग्ज़ाम के लिए। ये 12,000 कैंडिडेट एग्ज़ाम देंगे, इसमें से 3,000 को जो मिल जाएगी, ठीक है, बाकी बाहर हो जाएंगे। आगे फिर जो भी भर्ती निकलेगी उनको फिर मौका दिया जाएगा, 4 गुना कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। तो ये इसमें रूल है। इसके बाद ये देखते हैं कि कौन-कौन सी भर्तियां आपकी आएगी और इसमें क्या कुछ कहा गया है CET exam को लेकर। तो मेरिट वाले अभ्यर्थियों से आयोग पूछेगा कौन सी नौकरी पसंद। cet अभ्यर्थियों की हामी के बाद मांगे जाएंगे स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए आवेदन। तो यानी कि पहले उनसे जो अभी पूछ लिया जाएगा कि आपको कौन सी नौकरी करनी है, उसके बाद में जो वो फार्म निकलेंगे तो उनकी फार्म भरवा ले जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, संयुक्त पात्रता परीक्षा सफलतापूर्वक संपन्न होने के बाद अब हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ग्रुप सी के 32,000 पदों पर जल्द भर्तियां करेगा। इसके लिए समीक्षा की जा रही है। cet में मेरिट वाले अभ्यर्थियों से पूछेगा कि इस, किस पद पर नौकरी चाहते हैं। अभ्यर्थियों की सहमति के बाद भर्ती के स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। अभ्यर्थियों की योग्यता अनुसार जो अभी एक पद पर सहमति जताने पर दूसरे पदों के लिए आवेदन कम रखेंगे रहेंगे। इसमें आयोग का भी समय बचेगा और सभी अभ्यर्थियों को योग्यता अनुसार मौका मिलेगा। अभी तक टॉपर्स अभ्यर्थी हर परीक्षा में शामिल होते हैं और पास करते हैं। परीक्षा के आधार पर या तो नौकरी ज्वाइन नहीं करते या फिर करने के बाद छोड़ देते हैं। आयोग के पास ऐसे दर्जनों उदाहरण हैं कि एक नौकरी मिलने के बाद अभ्यर्थी उसे छोड़कर दूसरी नौकरी ज्वाइन कर लेते हैं। इससे पद ब्लॉक हो जाता है।
अब देखिए यहाँ पर चार गुना बुलाने का मामला हाईकोर्ट में है चैलेंज। आयोग की तैयारी है कि सीटी में मेरिट वाले चार गुना अभ्यर्थियों को ग्रुप सी की भर्तियों के लिए बुलाया जाएगा। हालांकि अभ्यर्थियों ने मामले को हाईकोर्ट में चुनौती दे रखी है। अभ्यर्थियों की मांग है कि सीटी में चार गुना की बजाय जो भी परीक्षा पास करे उसके स्क्रीनिंग टेस्ट का मौका मिलना चाहिए। तो क्या सभी को जो अभी आगे जो अभी टेस्ट का मौका मिलना चाहिए? अगर आप ये चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अब ये देखिए आप कौन कौन से पदों पर ये भर्तियां जो आपकी करवाई जाएंगी, तो देख सकते हो तमाम विभागों, निगमों और बोर्डों की कुल चार सौ तिरपन पदों में ग्रुप सी के सब इंस्पेक्टर, जेई सहायक manager, sub fire officer, labour inspector, motor vehicle inspector, sanitary inspector, नगर पालिका सचिव, assistant food and supply officer, assistant information public relation officer, बिजली निगम असिस्टेंट लॉ ऑफिसर, ठीक है, लाइब्रेरियन, लाइनमैन और H S I I D C में सहायक मैनेजर, सांख्यिकी सहायक, सांख्यिकी निरीक्षक, फार्मासिस्ट, प्लांट ऑपरेटर, आपका प्रूफ रीडर, हिंदी, अंग्रेजी, Punjabi, press mechanic, radiographer, ultrasound technicians, labour inspector, legal सहायक, senior auditor, senior modeller, senior draftsman, senior scientific, यानी कि बहुत सारे पद है जो आपकी इन पदों पर भर्ती होगी। यानी कि पटवारी है, जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर, लेब सहायक, ठीक है, लेबोरेटरी टेक्नीशियंस है, जूनियर कोच स्टाफ नर्स है, social education and panchayat officer व सोशल वर्कर शामिल है। इनके साथ ही अकाउंटेंट, अकाउंटेंट सहायक, अकाउंटेंट क्लर्क, ठीक है, agriculture inspector, agriculture sub inspector, vastu सहायक, ड्राफ्टमैन सहायक और आपका जो अभी store keeper, steno typist, Hindi, English, ठीक है, इन पदों के ऊपर ये लगभग भर्ती आपकी करवाई जाएंगी जो ग्रुप सी की ये आपकी भर्ती रहेंगी। और अब यहाँ पर देख सकते हैं एक नकल का मामला भी सामने आया है। यहाँ पर CET EXAM को लेकर निरीक्षक को नकल करवाते सीसीटीवी फुटेज में पकड़ा। फतेहाबाद हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग एचएससी की तरफ से आयोजित संयुक्त पात्रता परीक्षा cet के दौरान कक्षा में अभ्यर्थी को नकल करवाने का मामला सामने आया है। फतेहाबाद की सिरसा रोड स्थित महाराजा अग्रसेन स्कूल की परीक्षा केंद्र के एक कमरे में निरीक्षक द्वारा अभ्यर्थी को नकल करवाते HSC Panchkula control room CCTV के जरिए पकड़ा है। कंट्रोल रूम में मामला देखे जाने के बाद फतेहाबाद में तैनात नोडल अधिकारी एचएससी की टीम ने संबंधित निरीक्षक को ड्यूटी से रिली, रिलीव कर दिया था, लेकिन अब निरीक्षक के खिलाफ कार्रवाई के आदेश दिए गए हैं। हालांकि सुप्रिटेंडेंट ने किसी भी तरह से नकल न होने होने से मना किया है। एचएससी ने फतेहाबाद प्रशासन को संबंधित फुटेज भेजकर कार्रवाई के लिए कहा है। तो ये कुछ अपडेट थी आपके CET EXAM को लेकर। उम्मीद करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अपने भाई के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे वाले बटन को दबाएं। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत।